नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ Music Sikhe चैनल पे। दोस्तों, आज की ये जो वीडियो ट्यूटोरियल है, इस वीडियो ट्यूटोरियल में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल के इस्तेमाल करके, मोबाइल को इस्तेमाल करके अच्छी क्वालिटी की ऑडियो को कैसे बना सकते हैं। दोस्तों, मोबाइल से ही आप एक अच्छी क्वालिटी के प्रोफेशनल ऑडियो को एडिट कर सकते हैं, जैसे बड़े-बड़े स्टूडियो में होता है। दोस्तों, ऐसे बहुत सारे एप्लीकेशन ऑनलाइन अवेलेबल हैं और ऑफलाइन भी अवेलेबल है, जिसको आप डाउनलोड भी कर सकते हैं और ऑनलाइन भी काम कर सकते हैं। तो उनमें से ही आज एक एप्लीकेशन आपके लिए लेके आया हूं जो काफ़ी अच्छा audio editor है। इसको आप अपने android मोबाइल पे इस्तेमाल कर सकते हैं और ऑडियो क्वालिटी को बिल्कुल प्रोफेशनल बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आपको इस वीडियो में हम बताते हैं कि आप अपने मोबाइल का इस्तेमाल करके एक अच्छी ऑडियो को कैसे एडिट कर सकते हैं। यानी कोई भी रिकॉर्डिंग आपने की हो, ऑडियो आपने बनाया हो, तो उसको अच्छी क्वालिटी की कैसे बना सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के वीडियो को शुरू कर लेते हैं। और जैसे ही इस एप्लीकेशन को आप डाउनलोड करके इंस्टॉल करेंगे तो कुछ इस तरह से ओपन होता है। और दोस्तों, मैं एक चीज़ बताना भूल गया आप लोगों को कि इस वीडियो के नीचे इस एप्लीकेशन का लिंक दिया गया है, जहां पे क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। तो दोस्तों, जैसे ही ओपन करेंगे कुछ इस तरह से ओपन होता है। सबसे नीचे आपको आएंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन दिखाई देगा, जहाँ पे आपका ऑडियो जो फाइल होगी वो यहाँ पे दिखाई देगी। अब दोस्तों, मैं उन लोगों की बात कर रहा हूँ जो जिन्होंने मोबाइल में पहले से ऑडियो एम पी थ्री रख रखा है। अगर नहीं रखा है तो आपको रिकॉर्डिंग करनी पड़ेगी, तभी जाके आपके जो फाइल मैनेजर में है यहाँ पे वो शो करेगा। तो जैसे कि अब मेरे पास बहुत सारे ऑडियो हैं, तो चलिए मैं कोई एक ऑडियो को यहाँ पे एडिट करके आपको दिखाता हूँ ताकि आप लोग भी सेटिस्फाइड हो पाएँ कि कितनी अच्छी ये audio editor है। दोस्तों, नॉर्मली मैं इस audio editor को अब बहुत ज़्यादा यूज़ करता हूँ। पहले तो वैसे यूज़ नहीं करता था, लेकिन अब क्योंकि पीसी पे उतने बैठ नहीं पाता तो मोबाइल से ही काम चला लेता हूँ। तो दोस्तों, आप भी ऐसा कर सकते हैं। यहाँ पे ये जो वोकल है इसको हम यहाँ पे सिंपली लोड कर लेते हैं। अब दोस्तों, लेफ्ट साइड में आप देख सकते हैं plus minus zoom, full screen mode है, और नीचे की तरफ आप देख सकते हैं कि प्ले पॉज सेव का ऑप्शन है, कटिंग वटिंग कर सकते हैं, और, और भी बहुत सारे ऑप्शन है जो मैं आपको कभी बाद में बताऊंगा। तो दोस्तों, अभी बात करते हैं कि इस ऑडियो को आप कैसे एडिट कर सकते हैं। दोस्तों, इस ऑडियो को एडिट करने के लिए सबसे पहले ऑडियो को अच्छी बनाने के लिए आपको सबसे पहला उसका काम करना है कि अच्छी ऑडियो आपको रिकॉर्ड करनी है। दोस्तों, कोई भी स्टूडियो में आप जब जाते होंगे तो आपने देखा होगा कि उसकी जो रूम होती है वो सेपरेट होती है, बंद होती है, कहीं से भी खुला नहीं होता ताकि कोई भी आवाज़ लीक ना हो उससे और उसमें कुछ भी बोले तो वो वहीं के वहीं जो है ख़त्म हो जाए। तो ऐसी ऑडियो क्वालिटी आपको अपने घर पे किसी ऐसे जगह पे रिकॉर्ड करना है जहाँ पे नॉइज़ बहुत कम आती हो, ताकि आप उसको एडिट करें तो और भी आपको दोगुना रिजल्ट मिल पाए। अब दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो ऑडियो है इसको हम अभी एडिट करने वाले हैं। तो सबसे पहला काम आपको करना है कि इसके नॉइज़ को हटाना है। नॉइज़ को कैसे हटाएंगे, ये बहुत ही ईजी प्रोसेस है। सबसे पहले इफेक्ट में आपको यहाँ पे आना है। दोस्तों, ऊपर में इफेक्ट है, यहाँ पे बहुत सारे आपको ऑप्शन दिख जाएंगे। इनमें से एक ऑप्शन है जिसको बोलते हैं नॉइज़ रिडक्शन।
नॉइज़ रिडक्शन पे जैसे आएंगे यहाँ पे आपको ये ओके करना है, यानी ये कहता है कि आपको नॉइज़ हटाने के लिए उस एरिया को सेलेक्ट करना है या फिर पूरे एरिया को सेलेक्ट करना है जहाँ पे नॉइज़ है। तो जैसे मेरा जो वोकल है इसके पूरे ऑडियो में नॉइज़ है, तो हम यहाँ से नीचे से जब इसको आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो कुछ इस तरह से ये सेलेक्ट होता है। तो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे दोस्तों सेलेक्ट करना है। जूम करने के लिए प्लस का इस्तेमाल करेंगे आप, ताकि आपकी जो ये ऑडियो है वो अच्छे से यहाँ पे सेलेक्ट हो पाए। तो थोड़ा हम इसको जूम को माइनस कर देते हैं और इसको थोड़ा देख लेते हैं लास्ट तक। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं अब मेरा फुल्ली सेलेक्ट है। तो चलिए हम इसको फिर से माइनस कर देते हैं और ये कुछ इस तरह से यहाँ पे सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे सिंपली आपको नेक्स्ट करना है। दोस्तों जैसे नेक्स्ट करेंगे आपके सामने इस तरह का एक ऑप्शन आएगा नॉइज़ रिडक्शन। नॉइज़ रिडक्शन में नॉर्मली 12 पर रहता है। इसको अगर आप दूसरे सोर्स से रिकॉर्डिंग किया हुआ है आपने तो इसको बढ़ा सकते हैं, अदरवाइज इसको आप जो है 10 यानी 10 तक रख सकते हैं। और सेंसिटिविटी जो है ये दोस्तों कोशिश कीजिएगा हमेशा कि कम ही रखें, माइनस में नहीं रखना है आपको। सेंसिटिविटी जो है ये आपको प्लस में रखना है, यानी जीरो डीबी से ऊपर, और इसको आप जो है 1 से लेके 6 तक आप बढ़ा सकते हैं। तो चलिए मैं 4.8 कर देता हूँ और यहाँ से इसको ओके करता हूँ। तो दोस्तों आप देख रहे हैं नॉइज़ बिल्कुल हट चुकी है दोस्तों, और मैं आपको इसको सुना के दिखाता हूँ।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ Music Sikhe में। और ये मैं डेमो रिकॉर्ड कर रहा हूँ अपने चैनल के लिए। और
तो दोस्तों इस तरह से आप यहाँ पे पहले तो नॉइज़ हटा लीजिए। उसके बाद हम इसमें अभी दोस्तों दूसरे काम पे चले गए। तो सबसे पहले आपको इफेक्ट में आना, इफेक्ट में आने के बाद आपको दोस्तों कंप्रेसर लगाना है। अब कंप्रेसर बहुत लोग पूछते हैं कि क्यों लगाते हैं, तो कंप्रेसर लगाने का रीज़न ये है कि आपकी जो वॉइस लेवल नहीं होती उसको ऊपर नीचे जो होती है वॉइस उसको मेंटेन कर देता है। अब मान लीजिए आपने कोई व्यक्ति जोर से बोलता है, धीरे से कोई भी बोलता है, कोई बहुत चिल्ला के बोलता है, तो उन सबको ऑडियो में लेवल में लाना होता है, वो काम आप यहाँ से कर सकते हैं। सिंपली यहाँ पे आप चाहें तो लिसन पे क्लिक करके भी इसको सुन सकते हैं कि किस तरह की आपकी यहाँ पे कंप्रेसर काम करेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको ओके करना है, आपका कंप्रेसर यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा और ऑडियो को चाहे तो आप यहाँ से सुन सकते हैं।
नमस्कार दोस्तों, बहुत
और ये काफ़ी अच्छी लग रही है। उसके बाद इफेक्ट में आएंगे दोस्तों, अब हम इसमें तीसरा काम करेंगे, इक्यू करेंगे। इक्वलाइजर पे आएंगे और यहाँ पे इक्वलाइज आप चाहें तो लोड कर सकते हैं। प्रीसेट में आके यहाँ पे वोकल में आएंगे तो आपका आ जाएगा। अदरवाइज आप इसको नॉर्मली जो ये दो ऑप्शन है राइट वाले, यहाँ से इसको छेड़छाड़ कर सकते हैं। चलिए हम इसको ओके करके सुनते हैं कैसी साउंड आ रही है।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ म्यूजिक।
तो दोस्तों कुछ ज़्यादा ही क्रिस्प हो चुका है तो हम इसको बैक कर लेते हैं। और यहाँ पे दोस्तों आप दूसरा जो इफेक्ट है वो आप लगा सकते हैं, आ, मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। नॉर्मलाइज भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन नॉर्मलाइज पहले ही इस्तेमाल करना है। सबसे पहले जब आप वोकल को रिकॉर्ड करते हैं तो पहला काम आपको नॉर्मलाइज ही करना है, उसके बाद नॉइज़ प्रोसेस करना है। ये मैं आपको उस समय नहीं बता पाया था। अब दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ इसके कुछ और भी फीचर के बारे में।
तो दोस्तों यहाँ पे रीसैंपल आपको एक दिख रहा होगा। दोस्तों रीसैंपल में क्या होता है कि ये जो आपकी सैंपल रेट है मोस्टली 48 किलो हर्ट्स पे हमारी वॉइस होती है। तो यहाँ पे ये सैंपल पे आप इसको रख सकते हैं ताकि आपकी जो ऑडियो हो वो सुनने में अच्छी हो। अब दोस्तों हम फिर से इफेक्ट में आएंगे। इफेक्ट में आने के बाद अब यहाँ पे मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ जो आप कर सकते हैं अपने मोबाइल के हिसाब से। पहला ऑप्शन यहाँ पे एम्पलीफायर का है, यहाँ से आप एम्पलीफाई कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको जल्दी से इसके बारे में बता देता हूँ। एक्चुअल में ये वॉल्यूम को गेन करता है, यानी वॉल्यूम को बढ़ाता है। तो जितनी भी वॉल्यूम बढ़ानी है यहाँ से आप उसको अलाउ क्लिपिंग के पे क्लिक करके इसको बढ़ा सकते हैं। दोस्तों मैं आपसे ये कहना चाहूँगा कि इसको आप ज़्यादा मत बढ़ाइएगा, वरना वोकल आपकी जो है वो ख़राब हो जाएगी। उसी तरह से दोस्तों इफेक्ट में आएंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है बेस एंड ट्रेबल का। बेस एंड ट्रेबल में क्या होता है दोस्तों कि किसी व्यक्ति की वॉइस क्या होती है कि उसके अंदर बेस नहीं होता, यानी वो जो बोलता है तो बिल्कुल नॉर्मल साउंड सी लगती है। तो ऐसे व्यक्ति की बेस को आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं। अगर किसी व्यक्ति की बेस पहले से बढ़ी हुई है तो आप उसको यहाँ से माइनस कर लीजिएगा और ट्रेबल को बढ़ा दीजिएगा। दोस्तों इससे आपकी जो साउंड है वो ज़्यादा बेटर हो जाएगी। चलिए मैं आपको सुनाता हूँ ये करके।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ Music Sikhe में।
तो दोस्तों इस तरह से आप यहाँ पे इसको इफेक्ट को लगा सकते हैं। अगला जो इफेक्ट है दोस्तों वो है पीच का। दोस्तों यहाँ पे चेंज पीच का एक ऑप्शन दिख रहा है, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह से आपके सामने पीच का ऑप्शन आता है, जहाँ पे पहला आता है सेमीटोन। तो सेमीटोन को आप यहाँ से बढ़ा के सुन सकते हैं और यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो आपकी जो पीछे वॉइस जो है वो बदल जाएगी, यानी चेंज हो जाएगी।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूँ।
ये एक तरह का कार्टून वॉइस लग रहा है, जिस तरह से लोग कार्टून में आजकल बहुत ज़्यादा इस वॉइस को यूज कर रहे हैं। उसी तरह से अगला जो ऑप्शन है वो है चेंज पीच स्पीड का। अब कई बार ये होता है कि कुछ लोग धीरे धीरे बोल रहे होते हो, तो अगर उसको आपको बढ़ाना है तो यहाँ से आप उसको बढ़ा सकते हैं। और ये भी ज़्यादा इस्तेमाल आपको नहीं करना है, ज़रूरत पड़े तभी इस्तेमाल कीजिएगा, वरना साउंड आपकी ख़राब हो जाएगी। तो ऐसे करके दोस्तों आप पूरी की पूरी ऑडियो को यहाँ पे बना सकते हैं। उसके बाद अब मैं आपको बताता हूँ इसको सेव कैसे करेंगे। दोस्तों इसको सेव करने के लिए यहाँ पे नीचे में एक सेव का बटन दिया हुआ है, इस पे आना है और आपको यहाँ पे वो नाम डालना है जिस पे आप सेव करना चाहते हैं। और यहाँ पे आप नीचे में देख रहे हैं सेव टू फॉर्मेट वेब यहाँ पे अभी स्क्रीन पे शो हो रहा है। तो चलिए हम यहाँ पे ओके करते हैं और ये आपकी जो ऑडियो है वो सेव हो जाएगी। तो इस तरह करके दोस्तों आप इस ऑडियो को सेव कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को फिलहाल समाप्त कर देता हूँ। इससे रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन इशू या प्रॉब्लम आपको हो रही है तो आप नीचे कमेंट में हमें पूछिएगा दोस्तों, मैं आपको उसका रिप्लाई जरूर दूंगा। तो बहुत बहुत शुक्रिया, मेहरबानी, धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए और जल्दी से इस वीडियो को आगे दोस्तों तक शेयर कीजिएगा।